सर्वप्रथम जय श्री कृष्ण। आज हम लोग एक कथा सुनेंगे। यह कथा बड़ी ही धार्मिक, मार्मिक तथा आध्यात्मिक है। इस कथा को बड़े ही ध्यान से आप सुने, क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पे ही कथा का आनंद आता है तथा कथा समझ में भी आता है। चलिए कथा को सुनते हैं। यह कथा एकांग एकाग्रम पुराण से है। इस कथा को सुनते हैं, देखते हैं कथा में क्या है। एक बार भगवान श्री राम ने अयोध्या की राजसभा में उपस्थित वशिष्ठ, वामदेव, जावाली, कश्यप आदि श्रेष्ठ ऋषियों से प्रश्न किया कि इस विश्व में सर्वश्रेष्ठ एवं मोक्षदायक पवित्र तीर्थ कौन है, जिसका दर्शन करने से मनुष्य अपने पाप राशिका का क्षय और धर्म प्राप्त करता है। इस पर वशिष्ठ जी ने कहा, एकाम्र क्षेत्र भुवनेश्वर सभी स्थानों में श्रेष्ठ है, जहां भगवान शिव स्वयं ही लिंग रूप में निवास करते हैं। यह सुनकर भगवान राम अत्यंत प्रसन्न हुए और अपने भाइयों, ऋषियों तथा सीता के साथ चतुरंगिणी सेना लेकर एकाम्र क्षेत्र में गए। वहां उन्होंने सीता जी के साथ कृतवासेश्वर लिंगराज का विधिवत दर्शन पूजन किया।
याचकों तथा द्विजों को दान देकर संतुष्ट किया और एक वर्ष तक निवास कर एक दिव्य मंदिर का निर्माण कराया। इस बीच वे प्रतिदिन पवित्र बिंदुसर में स्नान करके वेद वर्णित विधि के द्वारा गौ, द्विज और ऋषियों का सम्मान करते हुए धर्मपूर्ण जीवन व्यतीत करते रहे। एक बार जब भगवान श्री राम ऋषियों के साथ धर्म चर्चा में लीन थे, तभी आकाशवाणी हुई, हे राजन, इस पवित्र शिव स्थान में तुम अश्वमेध यज्ञ करो। इससे तुम्हारी कीर्ति सदैव संसार में स्थिर रहेगी। वशिष्ठ आदि ऋषियों के अनुमोदन पर श्री राम ने शुभ मुहूर्त में विद्वान ऋत्विजों की अनुमति से एकाम्र क्षेत्र में अश्वमेध यज्ञ का शुभारंभ किया। मन मंत्रों द्वारा समस्त लक्षण युक्त यज्ञी अश्व दिग्विजय के लिए छोड़ा गया। चतुरंगड़ी सेना के साथ श्री शत्रुघ्न जी उस यज्ञी अश्व के रक्षक बने। यज्ञ कार्य में दीक्षित श्री राम जी ने देवताओं तथा ऋषियों का आशीर्वाद ग्रहण करते हुए समस्त शुभ लक्षणों से युक्त उस अश्व को मंत्र पाठ करते हुए जाने की अनुमति प्रदान की।
उस घोड़े के साथ चलते हुए ससैन्य श्री शत्रुघ्न जी अनेक नदी, नद, सरोवर, वन एवं प्रदेशों को पार करते हुए श्री शैल नामक स्थान पर जा पहुँचे, जहाँ कज्जलगिरी शाकाला राम का नित्य द्वेषी दुरात्मा कामठांग असुर निवास करता था। उसने श्री राम के यज्ञ अश्व का हरण करके उसे लताओं से आच्छादित एक पर्वत की कंदरा में छिपा दिया। जब श्री शत्रुघ्न आदि वीरों ने यज्ञ के घोड़े को नहीं देखा, तब वे बड़े चिंतित हुए और चारों दिशाओं में घोड़े की खोज करने लगे। रात्रि भर किसी प्रकार चित्रावली नदी के किनारे चिंतामग्न उन वीरों को प्रत्येक क्षण कल्प के समान बीता। अश्व की रक्षा कर पाने में असमर्थ श्री शत्रुघ्न आदि वीरों ने अपने मरण को ही उचित समझा। इसी बीच देवर्षि नारद वीणा बजाते हुए वहाँ आ पहुँचे। सारी स्थिति जानकर उन्होंने श्री शत्रुघ्न से कहा, आपके अश्व का अपहरण विकट राक्षस के भ्राता कमठ ने किया है। उसने उस उस घोड़े को श्री शैल के पास प्लक्ष वन में छिपा दिया है। उस पापी का वध कर आप अपने अश्व को प्राप्त कर सकेंगे।
देवर्षि नारद की बात से श्री शत्रुघ्न प्रसन्न होकर कमठ राक्षस का वध करने के लिए अपनी सेना के साथ प्राची वेत्रवती नदी के किनारे जा पहुँचे। इधर देवर्षि नारद श्रीशैल पर स्थित असुरराज कमठांग के महल में पहुँच गए और उसे यह सूचना दी कि यज्ञीप अश्व को मुक्त कराने के लिए रामानुज शत्रुघ्न अपनी विशाल सेना के साथ आ रहे हैं और उनके द्वारा तुम्हारा वध होगा। तब कमठ ने कहा, मुने, राम हो या राम का भाई हो या कोई अन्य हो, मैं युद्ध में सम्मुख इंद्र से भी नहीं डरता। सामान्य मनुष्यों की क्या स्थिति है? मैं अश्वमेध का घोड़ा कभी नहीं दूँगा। यह कहकर वह भी अपनी सेना सजाकर युद्ध के लिए चल पड़ा। दोनों ओर से भयानक युद्ध छिड़ गया। अनेक हाथी, घोड़े, सारथी आदि देवासुर संग्राम की तरह उस युद्ध में कट कट कर गिरने लगे, मरने लगे, तड़पने लगे। रक्त की नदी बह चली, चारों तरफ हाहाकार। वीरवर श्री शत्रुघ्न की बाण वर्षा से पीड़ित होकर कमठ की सेना भाग चली। कमठ के कहने पर उसके सारथी ने रथ को शत्रुघ्न के सामने खड़ा किया। उन दोनों योद्धाओं का द्वंद्व युद्ध देखने के लिए संपूर्ण देवता, यक्ष, गंधर्व, किन्नर, नाग आदि आकाश में स्थित हो गए। कमठ के द्वारा छोड़े गए पिचास अस्त्र को श्री शत्रुघ्न ने गंधर्वास्त्र से काट गिराया। इससे सभी दानव भयभीत होकर भाग चले। कमठ ने अपनी भागती हुई सेना को लौटाया और तिमिरास्त्र का प्रयोग किया। इससे दसों दिशाओं में इतना अंधकार छा गया कि किसी को अपना हाथ तक नहीं दिखाई पड़ता था। तत्पश्चात शत्रुघ्न ने सूर्यास्त्र चलाकर उस अंधकार को दूर करते हुए अष्टशूलमय तीक्ष्ण बाण से उसकी रथ के चारों घोड़ों और सारथी को मार डाला। इस पर वह क्रूर कर्मा राक्षस वृक्ष लेकर शत्रुघ्न पर झपट पड़ा। तब श्री शत्रुघ्न जी ने अर्धचंद्रावस्त्र से उसका मस्तक काट गिराया। कमठ की मृत्यु से प्रसन्न होकर देवों ने शत्रुघ्न जी की स्तुति करते हुए उन पर पुष्प वृष्टि की। इसके पश्चात शत्रुघ्न जी यज्ञ का घोड़ा लेकर भुवनेश्वर लौट आए। यज्ञ अश्व प्राप्त कर भगवान श्री राम ने विधिवत अपना अश्वमेध यज्ञ पूर्ण किया। इस यज्ञ के किए जाने से भगवान शंकर अत्यंत प्रसन्न हुए और वे भगवान श्री राम की प्रार्थना पर एकाम्र क्षेत्र में रामेश्वर रूप से प्रतिष्ठित हुए। इस रामेश्वर तीर्थ में शिवोपासना करने से रिद्धि सिद्धि, स्वर्ग सुख, क्षेम, आरोग्य एवं समस्त ऐश्वर्य व्यक्ति को उपलब्ध होते हैं। तो हम लोगों ने एकाम्र पुराण से यह एक कथा सुनी, जो कथा बड़ी धार्मिक और मार्मिक थी।
तो कथा में देखा गया कि भगवान राम ने अश्वमेध यज्ञ किया था। उसी में एकाम्र क्षेत्र में भगवान शिव की पूजा करते हैं। तो रामेश्वर से उस क्षेत्र में विराजते हैं, जिनका पूजन करने से व्यक्ति के समस्त पापों का नाश होता है और उसे सिद्धियाँ, रिद्धि सिद्धियाँ प्राप्त होती हैं। इसी कड़ी में एक और कथा सुनते हैं जो ऋग्वेद से है। आप इस कथा को बड़े ही ध्यान से सुने। नभानेदिष्ट मुनि के पुत्र थे। नभानेदिष्ट मनु के पुत्र थे। वे ब्रह्मचर्य आश्रम के अंतर्गत विधीयमान संस्कारों से युक्त होकर अपने गुरु के समीप वेदाध्ययन में रत रहते थे। जब पिता की संपत्ति के बंटवारे का समय आया तो नाभानेदिष्ट के अन्य भाइयों ने आपस में सारी संपत्ति का भाग बांट लिया और उन्हें कुछ भी नहीं दिया। जब इन्हें इस बात का पता लगा तो इन्होंने अपने पिता मनु के पास जाकर पूछा कि क्या आपने मेरे लिए अपनी संपत्ति का कोई भी भाग स्वीकृत नहीं किया है? उसके उत्तर में मनु ने उनसे कहा कि यदि पैतृक संपत्ति से तुम्हें भाग नहीं मिला तो कोई बात नहीं, तुम उससे बड़ी एवं उत्कृष्ट संपत्ति को पाने के अधिकारी हो। इस उत्तम संपत्ति को प्राप्त करने का उपाय बतलाते हुए उन्होंने उनसे कहा कि आंगिरस ऋषिगण स्वर्ग फल की कामना से सत्रयाग बारह दिन से अधिक चलने वाला सोमयाग का संकल्प लेकर आरंभ के छह दिन का अनुष्ठान पूरा कर चुके हैं। इसके आगे विशिष्ट दिनों के विधि सम्मत अनुष्ठान को संपन्न करने में वे दिग्भ्रमित एवं मोहित हो रहे हैं। तुम उन ऋषि गणों के पास जाओ और उनके सत्र याग को पूर्ण करने में सहायक बनो। अड़तीस मंत्र युक्त दो सूक्तों का पाठ वहाँ शस्त्र रूप में करो। श्रौत यागों में होता नाम ऋत्विज द्वारा यज्ञ से संबंधित देवताओं की दिव्य स्तुति रूप संसान प्रसान को शस्त्र के नाम से अभिहित किया जाता है। श्री मनु ने आगे कहा कि इस शस्त्र पाठ के बदले में वे ऋषिगण तुम्हें एक हज़ार गायों से युक्त उत्तम संपत्ति को प्रदान करेंगे। अपने पिता की प्रेरणा से उत्साहित नाभानेदिष्ट आंगिरसों के पास गए और उनकी यथाविधि सहायता की। वे आंगिरस इन ऋग्वेद के दो सूक्तों के दिव्य सामर्थ्य से यज्ञ की पूर्णता को प्राप्त किए और स्वर्ग जाने की सफलता से युक्त होकर उन्हें सहस्त्र गोरूप संपत्ति प्रदान की।
इस संपत्ति को लेने के लिए नाभानेदिष्ट जब तत्पर हुए तो उसी समय एक कृष्ण वर्ण का अत्यंत बलशाली पुरुष यज्ञ स्थल के उत्तर तरफ़ से उत्पन्न हुआ और उनसे बोला कि यज्ञ के समस्त अवशिष्ट भाग का अधिकारी मैं हूँ। अतः इन गायों को तुम स्वीकार न करो। इस पर नाभानेदिष्ट ने यह कहा कि आंगिरसों ने ये गायें मुझे प्रदान की हैं। यह सुनकर उस कृष्ण पुरुष ने नाभानेदिष्ट से कहा कि हे ब्रह्मवेत्ता, तुम अपने पिता श्री मनु से ही इसका समाधान पूछो कि यह भाग किसे मिलना चाहिए। इस समस्या के समाधान हेतु नाभानेदिष्ट अपने पिता के पास आए और उनसे न्याय सम्मत निर्णय देने का निवेदन किया। इसके उत्तर में श्री मनु ने कहा कि न्यायतः यज्ञ के शेष भाग पर उस कृष्ण पुरुष रुद्र का ही अधिकार बनता है। इस न्याययुक्त समाधान को नाभानेदिष्ट ने सहज रूप में स्वीकार किया और पुनः यज्ञ स्थल पर जाकर उस कृष्ण पुरुष से निवेदन किया कि इस यज्ञ भाग पर आपका ही अधिकार बनता है। उनके इस सहज भाव एवं सत्यनिष्ठा को देखकर कृष्ण पुरुष रूप रुद्रदेव अत्यंत प्रसन्न हुए और उन्होंने वह समस्त गौ संपत्ति उन्हें आशीर्वाद के साथ प्रदान कर दी।
यह ऋग्वेद से कथा था जिसमें देखा गया कि न्याय न्याय के अनुसार जो कार्य हुआ और न्याय को जब माना गया तो उसके बदले उन्हें जो गाय संपत्ति जो पहले माना जाता था कि जब कोई किसी को गाय देता था तो जो गाय मिलता था वह सबसे बड़ी संपत्ति मानी जाती थी। ऐसा आपने देखा और सुना होगा कि पहले लोग गौदान, गौदान मतलब गाय का दान, गाय का दान बहुत बड़ी संपत्ति मानी जाती थी। किसी को शादी ब्याह में भी सुने होंगे गाँवों में लोग दहेज में गाय भैंस देते थे, बकरी देते थे, तो गाय मिलना बड़ा शुभ होता था। तो वही गाय की संपत्ति इनको प्रदान हुई, लेकिन मालूम चला वो कृष्ण का है, तो उन्होंने कहा आप ही का हिस्सा है। तो उस पर प्रसन्न होकर कितना सत्यनिष्ठ बालक है, उन्होंने कहा नहीं, तुम ही इसे मेरे आशीर्वाद के साथ साथ इस गाय की संपत्ति को भी स्वीकार करो। तो न्याय सम्मत, न्याय सम्मति कथा थी। न्याय मार्ग से लाभ होता है, इसलिए उचित मार्ग का निर्णय व्यक्ति को हमेशा करना चाहिए। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।